बालों को घरेलू तरीके से काला करने का एक ऐसा घरेलू नुस्खा आपके साथ शेयर करने वाली हूँ, जो आपके बालों को 100% रिजल्ट देगा, जिसका रिजल्ट आप खुद देख के चौंक जाएंगे। आपको यकीन नहीं होगा कि कितना अच्छा इसका रिजल्ट आपको मिला है। अगर आप भी अपने बालों को काला बनाना चाहते हैं बिना किसी हेयर डाई या फिर बाहर के प्रोडक्ट्स को यूज़ करें, तो इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा और जो रेमेडी आज मैं आपको बताने वाली हूँ उस रेमेडी को ट्राई ज़रूर करके देखिएगा, एक बार बना के ज़रूर देखिएगा, क्योंकि इसके रिजल्ट आपको 100% मिलने वाले हैं। ये रेमेडी आपके बालों को घरेलू तरीके से काला करेगी, बालों में चमक लाएगी, या आपके ग्रे बालों को बिल्कुल काला बनाएगी, या आपके ग्रे बालों को बिल्कुल ऐसा काला बनाएगी जो एक हेयर कलर या फिर हेयर डाई भी नहीं कर पाएगी। तो बिना देर किए चलिए इसको बनाना शुरू करते हैं। लेकिन उससे पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आपको ये वीडियो थोड़ी भी पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिए। तो जल्दी से इसको स्टार्ट करते हैं। तो इस रेमेडी को बनाने के लिए आपको यहाँ पे आधी प्याज का यूज़ करना है और मैंने यहाँ पे लिए हैं केले के छिलके। फ्रेंड्स, अगर आप अपने बालों को काले के साथ साथ चमकदार और सिल्की शाइनिंग भी बनाना चाहते हैं तो केले के छिलका का इस्तेमाल ज़रूर कीजिए। तो आपको यहाँ पे बारीक वाले कद्दूकस से आधी प्याज को जो है कद्दूकस कर लेना है। प्याज में फ्रेंड्स सल्फर होता है जो हमारे बालों को काला और घना करने में बहुत ज़्यादा मदद करता है। फ्रेंड्स, आपने नोटिस किया होगा जब आप बाहर के प्रोडक्ट्स का यूज़ करते हैं उनमें बहुत ज़्यादा केमिकल होता है, जिससे आपके बाल डैमेज होने शुरू हो जाते हैं, आपके बाल सफ़ेद होने शुरू हो जाते हैं उम्र से पहले ही। लेकिन अगर आप घरेलू नुस्खे का यूज़ करेंगे तो आपके बाल बहुत जल्दी काले होने शुरू हो जाएंगे और जो बाल सफ़ेद हो रहे थे वो भी धीरे धीरे आपके काले होते रहेंगे और आपके बाल सफ़ेद बिल्कुल भी नहीं होंगे। तो आपको घरेलू नुस्खे का इस्तेमाल करना चाहिए। तो आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे प्याज को कद्दूकस कर लिया है और अब इसी के साथ आपको एक केले का छिलका लेना है और उसको भी छोटे-छोटे पीसेस में कट कर देना है। फ्रेंड्स, आपको अपने बालों में ज़्यादातर घरेलू नुस्खे का ही इस्तेमाल करना चाहिए, क्योंकि वो आपके बालों को डैमेज नहीं पहुंचाते, आपके बालों को नुकसान नहीं देते। तो हमने यहाँ पे दोनों को काट लिया है। अब आपको एक पैन में जिसमें भी आप इस नुस्खे को बनाना चाहते हैं उसके अंदर आपको अपने बालों के अकॉर्डिंग या फिर एक गिलास के करीब पानी लेकर उसमें इसको ऐड कर देना है, प्याज को और केले के छिलके को।
इसके बाद हम यहाँ पे ऐड करेंगे चाय पत्ती। चाय पत्ती को फ्रेंड्स आपने बालों में अपने ज़रूर इस्तेमाल किया होगा, क्योंकि ये बालों को काला करने में बहुत ज़्यादा हेल्प करती है। जो बाल आपके सफ़ेद हो जाते हैं, ग्रे हो जाते हैं, उनको ये उनका जड़ से इलाज करती है और उनको बिल्कुल हेयर डाई की तरह जिस तरह से उनका कलर आता है उससे भी ज़्यादा डार्क करने में बहुत हेल्प करती है। उससे भी ज़्यादा ये आपके बालों को डार्क करती है और थोड़ा ब्राउनिश भी कलर लाती है। तो आपको यहाँ पे एक चम्मच के करीब चाय पत्ती ऐड कर देनी है। अब हम इसको अच्छी तरह से पकाएंगे। तो आपको इसे मीडियम फ्लेम पे अच्छे से बॉईल होने के लिए रख देना है। कम से कम 10 मिनट तक इसको अच्छे से पकाना है आपको। और याद रहे कि आपको इसे चलाते चलाते पकाना है, नहीं तो ये नीचे से जल सकता है, नीचे लग सकता है, तो आपके बर्तन में ये नीचे से चिपक सकता है। तो इसलिए आपको इसे चलाते चलाते पकाना है, ये नीचे से लगना नहीं चाहिए। तो इसको अच्छी तरह से आपको 10 मिनट तक पकाना है। जब लगभग 10 मिनट हो जाए तो आप खुद ही देखेंगे कि इसके अंदर ब्लैक सा कलर आ जाएगा। तो फ्रेंड्स इसको लगभग 10 मिनट हो चुके हैं पकते पकते और आप देख सकते हैं पानी कितना कम हो चुका है और इसका कलर भी बिल्कुल चेंज हो गया है, आप देख सकते हैं। केले भी अच्छे से पक चुके हैं, केले के छिलके। यानी कि अब हमारा नुस्खा बनकर बिल्कुल रेडी है। तो हम गैस को बंद कर देंगे और इसको ठंडा होने के लिए रख देंगे। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं ये बिल्कुल ठंडा हो चुका है। थोड़ा सा गर्म है, आपको थोड़ा गर्म ही रखना है क्योंकि अभी क्योंकि अभी हमें इसके अंदर दो चीज़ें और मिलानी है जो कि बालों के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है, जो बालों को काला करने में बहुत ज़्यादा हेल्प करेंगी और आपके बालों को जल्द बहुत जल्दी काला करेंगी। तो इसको हम छान के अलग निकाल लेंगे। तो हम यहाँ पे अब ऐड करेंगे आंवला पाउडर। अगर आपके पास ये नहीं है तो आपको ये किसी भी स्टोर पे बहुत इजीली मिल जाएगा। तो आपको यहाँ पे एक चम्मच आंवला पाउडर ऐड करना है। आंवला पाउडर के फ़ायदा आपने ज़रूर सुने होंगे। जो हमारे पूर्वज होते थे, जैसे कि हमारी नानी, हमारी दादी, ये सब अपने बालों को काला करने में इसी चीज़ का यूज़ करती थी, जिससे उनके बाल सालों साल तक काले रहते थे और और बिल्कुल भी सफ़ेद नहीं होते थे। और लास्ट में आपको यहाँ पे ऐड करना है एक कॉफ़ी का पाउच। आपको यहाँ पे एक, इसके अंदर कम से कम एक चम्मच के करीब कॉफ़ी होती है। तो अगर आपके पास डिब्बे वाली कॉफ़ी है तो आप यहाँ पे एक चम्मच यूज़ कर लीजिए, एक चम्मच इसके अंदर ऐड कर दीजिए। कॉफ़ी फ्रेंड्स हमारे बालों में ब्राउनिश कलर लाती है, जिससे हमारे बालों की शाइनिंग बढ़ती है, हमारे बालों में हमारे बालों में चमक आती है और बाल काले भी होते हैं। तो आप यहाँ पे एक चम्मच कॉफ़ी ऐड कर दीजिए और अब हम इसे अच्छी तरह से एक बार मिक्स कर लेंगे।
तो हमारा नुस्खा बनकर बिल्कुल रेडी है और अब मैं आपको बताती हूँ कि आपको इसे किस तरीके से इस्तेमाल करना है। इस नुस्खे को इस्तेमाल करना भी बहुत ज़्यादा इजी है, बहुत ज़्यादा आसान है। आप इसको बहुत आसानी से इस्तेमाल कर सकते हैं। आप इसको नहाने से पहले इस्तेमाल कर सकते हैं। नहाने से पहले, नहाने से आपको दो घंटे पहले अपने बालों में इसको अच्छी तरह से लगाना है। खासकर आपको अपने बालों की जड़ों में इसको अच्छे से लगाना है। पूरी आपके बालों की जड़ों में अच्छे से लग जाना चाहिए। इसके साथ साथ आपको मसाज भी करनी है अपने बालों में, अपने स्कैल्प में, अपनी जड़ों में आपको एक से दो मिनट तक मसाज करनी है, जिससे आपके बालों की जड़ों तक जाए, जिससे आपके बालों को और भी अच्छा रिजल्ट देगा। तो आपको मसाज करनी है। मसाज करने के बाद आप अपने पूरे बालों में भी इसको लगा लीजिए और एक से दो घंटे आप इसको अपने बालों में लगे रहने दीजिए। उसके बाद जब आप नहाने जाएं तो अपने बालों को आप नॉर्मल वाटर से वॉश कर लीजिए या आप चाहें तो शैम्पू भी कर सकते हैं, ये आपकी मर्ज़ी है। और इसको हफ्ते में दो से तीन बार यूज़ करने के बाद आपको इसका रिजल्ट मिलना शुरू हो जाएगा। एक से दो बार के इस्तेमाल से ही आप देखेंगे बहुत फ़र्क आपको अपने बालों में दिखाई देगा। आपके बाल धीरे धीरे ग्रे से ब्लैक होने शुरू हो जाएंगे, काले होने शुरू हो जाएंगे, घने होने शुरू हो जाएंगे। जब हमारे बाल काले दिखते हैं तो हमारे बाल बहुत ज़्यादा खूबसूरत दिखते हैं। बाल हमारी पूरी खूबसूरती को बढ़ा देते हैं। तो हमारे बाल काले भी होने चाहिए जो बालों की जो खूबसूरती को और भी ज़्यादा बढ़ा दें। तो आपके बाल अगर काले दिखेंगे तो आप और भी ज़्यादा सुंदर दिखेंगे। तो आपको इस तरीके से इसको अपने बालों में इस्तेमाल करना है। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में बस इतना ही। I hope आपको ज़रूर अच्छी लगी होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिए। अपने दोस्तों के साथ भी इसको ज़रूर शेयर कीजिएगा ताकि वो भी इसका फ़ायदा उठाए, या फिर जिसके भी बाल सफ़ेद हो रहे हैं, ग्रे हो रहे हैं, उसके साथ आप इसको ज़रूर शेयर कीजिएगा। और मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा ताकि जब भी कोई आपके लिए नई वीडियो अपलोड करूँ तो आपको उसका नोटिफिकेशन तुरंत मिल जाए और आप इसका तुरंत फ़ायदा उठा सकें। तो हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.